आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, we are going to solve this question. In this question given that which one of the following is not correct. ठीक है, आपको ये बताना है ये जो नीचे स्टेटमेंट दिए गए हैं इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है। ठीक है, नॉट करेक्ट ढूंढना है आपको। तो फर्स्ट वाले को देखिए क्या है, 25 hundreds equal to 25 upon hundred, ये बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है। ठीक है, इसमें क्या बोला गया है, twenty five, twenty five hundred equal to twenty five upon hundred, बिल्कुल करेक्ट है ये। अगला देखिए, अगला, अ, ये फर्स्ट वाला है। सेकंड वाले में क्या कहा गया है, सेकंड वाले में कहा गया है zero point five seven equal to है किसके, zero point five seven zero zero. ठीक है, this is also correct. Decimal के बाद अगर जीरो आते हैं और उनके बाद कोई डिजिट नहीं है, जैसे 1 से लेकर के 9 तक का, तो वो जीरोस की कोई वैल्यू नहीं होती है। ठीक है, तो ये जो दो जीरो आए हैं इनके बाद कोई या 1 टू 9 कोई डिजिट है ही नहीं, इसका मतलब ये दोनों ही जीरो वैल्यूलेस हैं, इनकी कोई वैल्यू नहीं है। ऐसे ही जीरो और भी आगे लगा देता तो ये भी वैल्यूलेस ही होता, है नहीं इसमें, लेकिन अगर होता तो ये भी वैल्यूलेस ही होता। ठीक है, तो दिस ऑल्सो करेक्ट। एंड, uh, अगर मैं फोर्थ की बात करूं, फोर्थ ऑप्शन की, तो फोर्थ ऑप्शन में क्या कहा गया है, फोर्थ ऑप्शन में कहा गया है two hun-, uh, two thousand nine M L, two thousand nine M L equal to two litre and nine millilitre, two litre nine millilitre. ठीक है, तो हम जानते हैं, क्या जानते हैं, अ, 1 लीटर इक्वल टू होता है 1000 मिलीलीटर। ठीक है, तो जब आप इसमें देखोगे कि ये 2000 प्लस 9 है ना, तो 2000 का 2 लीटर बन जाएगा। ठीक है, हाँ, 1000 से डिवाइड करोगे तो 2000 मिलीलीटर का क्या बन जाएगा, 2 लीटर बन जाएगा, और 9 मिलीलीटर है ही पीछे से, तो 9 मिलीलीटर का 9 मिलीलीटर, तो दिस इज ऑल्सो करेक्ट। और अगर मैं देखूं कौन से ऑप्शन को, थर्ड वाले को, तो थर्ड वाले में क्या कहा गया है कि एक स्क्वायर है और एक रेक्टेंगल है। स्क्वायर की साइड 30 सेंटीमीटर है, तो स्क्वायर का एरिया क्या हो जाएगा, हमें पता है साइड का स्क्वायर होता है ना, थर्ड ऑप्शन की बात कर रहे हैं, तो स्क्वायर का एरिया हो जाएगा स्क्वायर एरिया। ठीक है, स्क्वायर एरिया हो जाएगा 30 इंटू थर्टी मीन्स 900 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब मैं बात करूं रेक्टेंगल की साइड क्या दे रखी है, Rectangle area, rectangle area हो जाएगा आपका four point five metre, four point five metre into zero point two metre, zero point two metre. Centimetre में चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये आंसर सेंटीमीटर में, तो ये हो जाएगा, जब इसमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेंटीमीटर में चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा चार सौ पचास सेंटीमीटर इंटू ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। इनका मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा नाइन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। वो आया है नाइन हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आया है नाइन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका मतलब ये इक्वल नहीं है, तो यही आंसर हो जाएगा। उसने ये पूछा कौन सा करेक्ट नहीं है, तो option third is not correct here. Thank you guys.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।